नमस्कार, मैं शिवांगी चौधरी और आप देख रहे हैं AAJTAK Bharat. Mahendra Singh Dhoni MSD Mahi Thala fans Bharat के पूर्व कप्तान को कई नामों से पहचानते हैं। MS dhoni के चाहने वालों की संख्या लाखों में है। उन्हें केवल भारत में ही नहीं बल्कि देश विदेश में भी लोग खूब प्यार देते हैं। धोनी इंटरनेशनल क्रिकेट से तो संन्यास ले चुके हैं, लेकिन आईपीएल में वो अब भी शिरकत कर रहे हैं। आईपीएल में फैंस उनके हेलीकॉप्टर शॉट के दीवाने हैं। यहाँ उनका जलवा अभी भी जारी है। वो पहले की तरह मैदान में जमकर चौके-छक्के लगा रहे हैं। उनकी विस्फोटक बल्लेबाजी को देख ऐसा महसूस होता ही नहीं है कि उनकी उम्र 42 साल की हो गई है। मैदान में वो अब भी 30 साल के एक फिट खिलाड़ी की तरह नजर आ रहे हैं। दुनिया के खतरनाक गेंदबाजों को धोनी जमकर कूटते नजर आते हैं, लेकिन क्या आप जानते हैं कि धोनी के छक्कों में इतनी पावर कहां से आती है? मैदान में जब धोनी गेंद पर प्रहार करते हैं तो शॉट की गति देख एक बार हर कोई हैरान हो जाता है। लोग सोचने पर मजबूर हो जाते हैं कि उनकी बाजुओं में इतनी ताकत कहां से आई, जो यॉर्कर गेंद को भी खोदते हुए सीमा रेखा के बाहर पहुंचा देते हैं। अगर आपका भी यही सवाल है तो इसका जवाब लेकर हम आए हैं। धोनी अपने आप को फिट रखने के लिए कड़ी मेहनत करते हैं। इसके अलावा वो अपने खान-पान को लेकर काफी सजग रहते हैं। सबसे खास बात जो है वो ये है कि वो दूध पीना काफी पसंद करते हैं। ये बात वो खुद भी कई बार कबूल चुके हैं। अब सवाल उठता है कि मौजूदा समय में जहां सामान मिलावटी मिल रहे हैं, वहां अच्छी क्वालिटी के शुद्ध दूध कहां मिले? तो धोनी के परिवार वालों ने इसके लिए खास बंदोबस्त कर दिया था। रिपोर्ट के मुताबिक धोनी के पिता रांची के डोरंडा में स्थित मेकन कॉलोनी के करीब रहने वाले परशुराम महतो की खटाल से उनके लिए डेली दूध लाते थे। धोनी को आज भी भैंस के दूध से काफी लगाव है। यही वजह है कि वो शारीरिक रूप से काफी मजबूत है और बल्लेबाजों को जहां शॉट लगाने में काफी दिक्कत का सामना करना पड़ता है, वहीं धोनी गेंद को आसानी से सीमा रेखा के बाहर पहुंचा देते हैं। दरअसल MS dhoni कई बार खुलासा कर चुके हैं कि वो एक दिन में 10 लीटर दूध पिया करते थे। रिपोर्ट्स के मुताबिक धोनी के पिता उनकी डाइट और उनकी हेल्थ का खास ख्याल रखते थे। उनके पिता रांची के डोरंडा में स्थित मेकन कॉलोनी के पास एक खटाल से उनके लिए रोजाना कई लीटर दूध लाते थे। ये खटाल परशुराम महतो नाम के एक आदमी की थी। परशुराम महतो की पत्नी फुलकेसरा देवी ने भी इस बात का खुलासा किया था। उन्होंने बताया था कि धोनी के पिता रोजाना यहाँ आते थे, लेकिन बाद में उनका आना बंद हो गया। कुछ समय बाद उनके गार्ड यहाँ दूध के लिए आने लगे। अभी धोनी का परिवार सिमलिया स्थित फार्म हाउस में रहता है। अब उनका यहां से दूध लेना बंद हो गया है क्योंकि वहां से यहां की दूरी ज़्यादा है। धोनी की उम्र भले ही 42 साल हो, लेकिन उनकी विस्फोटक बल्लेबाजी खूब चर्चे में रहती है। धोनी विकेट के पीछे शानदार फील्डिंग करते हुए भी नजर आते हैं। उनकी फिटनेस वाकई काबिल तारीफ है। धोनी आईपीएल के सीजन में भी शानदार बल्लेबाजी करते नजर आ रहे हैं। उनके प्रदर्शन की अगर बात करें तो उन्होंने अब तक आठ मैचों में आठ चौके, आठ छक्के लगाए हैं। धोनी ने 260 की स्ट्राइक रेट से इक्यानवे रन बनाए हैं। फिलहाल इस खबर में इतना है। बाकी इस खबर पे आपकी क्या राय है हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताएं और हमारे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें ताकि ऐसी और जानकारी आप तक हम पहुंचाते रहें।